हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके दिमाग में कोई एक शख्स आ जाता है, आप वो 24 घंटे आपके दिमाग में चलता है, आप चाह कर भी उसे अपने दिमाग से नहीं निकाल पाते हैं। आप चाहे चाहें या ना चाहें, उसके ख्याल आपके दिमाग में आते रहते हैं, आते रहते हैं। आप खुद समझ में नहीं आ समझ पाते कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों वो इंसान जो आपसे इतनी दूर है, जो शायद आपसे बहुत टाइम से ना भी मिला हो, वो इंसान आपके दिमाग में चल रहा है, क्यों आप उसे नहीं निकाल पा रहे हो? आप आंखें बंद करके लेटो तो भी उसका चेहरा याद आता है, कुछ काम करो तो भी वही चीज़ें याद आती हैं, वही मेमोरी आपके दिमाग में चलती है। ऐसा क्यों हो रहा है कि वही इंसान आपको याद आ रहा है, आप उसे अपने दिमाग से नहीं निकाल पा रहे हो? तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि ऐसा क्यों होता है कि किसी एक शख्स को आप अपने दिमाग से नहीं निकाल पाते। इसमें पहला रीज़न, कोई ऐसा इंसान जो आपके बहुत ज़्यादा करीब रहा है, जो आपसे इमोशनली कभी पास्ट में कनेक्ट रहा है, कभी पास्ट में आप दोनों एक दूसरे से कनेक्ट रहे हैं, जो आपके बहुत ज़्यादा करीब रहा है, आपने जिसे अपना दिल से अपना माना है, उसे उसने आपको अपना माना है, वो इंसान अगर कभी आपसे दूर हो गया है, वो दूर बैठा अगर आपके बारे में सोच रहा है, आपको याद कर रहा है, आपके साथ बिताया हुआ टाइम याद कर रहा है, तो समझिए आपको भी उसके ख्याल आएंगे। ऐसा इसलिए होता है कि उसका सबकॉन्शियस माइंड आपके सबकॉन्शियस माइंड को वाइब्रेशन भेजता है, जिसकी वजह से आपको उसके ख्याल आने लगते हैं। आप भी उस शख्स को अपने दिमाग से नहीं निकाल पाते, चाह कर भी उस शख्स को अपने दिमाग से नहीं निकाल पाते। लेकिन हाँ, इसके लिए ज़रूरी है कि आपने उस इंसान को अपना माना हो, आपका और उसका सोल कनेक्शन हो, आपका उसका एक पास्ट में बहुत ज़्यादा एक रियल कनेक्शन रहा हो, एक ट्रू कनेक्शन रहा हो, तभी ऐसा होता है। दूसरा बड़ा कारण, देखिए कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई एक इंसान होता है जिससे आप कुछ कहना चाहते हो, अपनी मन की फीलिंग्स बताना चाहते हो, शायद बहुत कुछ कहना चाहते हो, शायद बहुत कुछ सुनना चाहते हो, बिना कुछ कहे, आपके, आपके बिना कुछ कहे वो इंसान अगर आपसे दूर चला जाता है, इससे पहले कि आप उससे कुछ बोलो, वो शख्स अगर आपसे दूर चला गया, आपसे नहीं मिल पाया, तो आप ऐसे में क्या करते हो? आप वो बातें जो फीलिंग्स आप उससे कहना चाहते थे, वो बातें आप अकेले में खुद से करते रहते हो, एक बार नहीं कई बार करते हो, और वो शख्स आप जिसे ये बात कहना चाहते हो, इस वजह से वो शख्स आपके दिमाग में छाया रहता है, उसे आप अपने दिमाग से नहीं निकाल पाते। और यही अधूरापन, यही अधूरी बातें आपके दिमाग में बनी रहती हैं, इस वजह से वो शख्स भी आपके दिमाग में बना रहता है। और इसका एक बड़ा वज-, बड़ी वजह ये भी है कि वो शख्स जो इंसान आपसे दूर हो गया, वो पर्सन जो आपसे दूर हो गया, कहीं ना कहीं वो भी आपको याद कर रहा होता है, इसी वजह से आप उसे अपने दिमाग से नहीं निकाल पाते हो। कभी-कभी ये अधूरी बातें भी हमारी इस वजह का कारण बनती हैं कि लोग एक दूसरे को नहीं भुला पाते।
ये अधूरापन भी एक बड़ा कारण बनता है कि लोगों के दिमाग में कोई एक शख्स रहता है जिसे वो नहीं निकाल पाते। तीसरा कारण, कोई ऐसा इंसान जो आपसे सोल से कनेक्टेड है, जो एक दूसरे के बहुत ज़्यादा करीब हैं आप दोनों, एक दूसरे के साथ समय गुजारते हैं, एक दूसरे के साथ रहते हैं, एक दूसरे को अपना मानते हैं, एक दूसरे के साथ लंबा और अच्छा समय गुजारते हैं। फिर वो शख्स, वो इंसान अगर आपकी लाइफ से दूर चला जाता है, आपसे मिल नहीं पाता, तो आप अगर उससे बहुत ज़्यादा करीब होते हो, जब कोई भी इंसान किसी से बहुत करीब होता है तो जो उन्होंने अच्छा समय गुजारा होता है, जो मेमोरीज़ बनाई होती हैं, आप उसी में जीने लगते हो। उन मेमोरीज़ को अपने दिमाग से नहीं निकाल पाते हो, शायद निकालना नहीं चाहते हो। और मेमोरीज़ में आप जब जीने लगते हो तो वो शख्स आपके दिमाग में रहता है, आप उन्हीं मेमोरीज़ में रहते हो, उससे बाहर नहीं निकल पाते हो। कभी-कभी ऐसा नहीं होता कि उस शख्स इंसान का ख्याल आपके दिमाग में आ रहा हो, कभी-कभी आप उन मेमोरीज़ को भी अपने दिमाग से नहीं निकाल पाते हो। और इसी ये इस वजह से होता है कि वो शख्स आपके बहुत ज़्यादा करीब होता है, उसका आपसे सोल कनेक्शन होता है, इसलिए आप उन मेमोरीज़ को अपने दिमाग से नहीं निकाल पाते हो और वही आपके दिमाग में चलती रहती हैं, घूमती रहती हैं। इसी वजह से वो शख्स भी आपके दिमाग में रहता है जिसे आप, उसे आप नहीं निकाल पाते हो, जिसके साथ आपने एक लंबा टाइम गुजारा होता है। फोर्थ नंबर पॉइंट, देखिए जो कोई इंसान आपसे इमोशनली जुड़ा है, आपको आपके मन से बहुत ज़्यादा करीब है, और वो इंसान अगर दूर बैठ के भी आपको याद कर रहा है तो वो वहाँ से आपको लव वाइब्रेशन भेजता है जो आपको यहाँ मिलते हैं। और जब वो आपको लव वाइब्रेशन मिलने लगते हैं तो आपके साथ कुछ अजीब चीज़ें होने लगती हैं। एक तो वो शख्स आपके दिमाग में हमेशा रहेगा, वो किस तरह से आएगा, कभी-कभी आपको उसके सपने आएंगे या कभी-कभी उससे जुड़ी चीज़ें दिखेंगी, उससे जुड़ा कोई सॉन्ग आपको सुनाई देगा, या उससे जुड़ी उस छोटी-छोटी कोई बातें उससे जो कनेक्ट होगी वो आपके सामने होने लगेंगी, आपको उसका नाम सुनाई देने लगेगा। ये सारी छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जो आपको उस शख्स को के बारे में आपको याद दिलाने लगती हैं। वो शख्स आपके दिमाग में आने लगता है। इसका सीधा सा मतलब है कि वो शख्स आपको लव वाइब्रेशन भेज रहा है, जिसकी वजह से आपके साथ ये सब हो रहा है। तो फ्रेंड्स, ये वो चार बड़े कारण हैं जिसकी वजह से आप किसी शख्स को अपने दिमाग से नहीं निकाल पाते और वो शख्स आपके दिमाग में छाया रहता है। तो फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं इसी तरह loveadvice, lovetips और motivational वीडियो आपके लाती रहूँगी। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।